Hello my dear students, welcome back my YouTube channel JSSBforphysics। जैसा कि आप लोगों का बहुत कमेंट आ रहा था कि भैया Year Back के बारे में बताइएगा। देखो नॉर्मली आप लोग बैक तो जानते हैं, बैक क्या होती है। बैक ये होती है यदि आप मतलब कि हंड्रेड में से आप किसी भी सब्जेक्ट में हंड्रेड में से आप थर्टी प्लस नंबर ला रहे हैं तो आपका बैक नहीं लगेगा। यदि आप इसके बिलो हैं तो आपका बैक लगेगा, ठीक है। Year Back kya hota hai तो नॉर्मली मैं आपको सीधा बता रहा हूँ, कोई मतलब कि जाना नहीं, सीधा यदि आप फिफ्टी परसेंट वो सेमेस्टर में पास हैं तो आपका Year Back नहीं लगेगा। वैसे मैं आपको ट्रूली बता रहा हूँ, आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पांच सब्जेक्ट होते हैं, मेन पांच सब्जेक्ट होते हैं। जो सॉफ्ट स्किल होता है वो नॉन क्रेडिबल सब्जेक्ट होता है, उसको काउंट, काउंट नहीं करते हम लोग, सिर्फ फाइव सब्जेक्ट को ही काउंट करते हैं, ठीक है। यदि आप इसमें सेकेंड सेमेस्टर में भी पांच सब्जेक्ट होते हैं, टोटल हो गए टेन सब्जेक्ट। टेन में यदि आप फाइव सब्जेक्ट टोटल मिला के पास आउट हैं तो आपका Year Back नहीं लगेगा, सीधी बात। मीन्स यदि आप फिफ्टी परसेंट वो सेमेस्टर में आप मिलाकर यदि आप पास आउट हैं हंड्रेड में तो आपका Year Back कभी नहीं लगेगा, अन्यथा आपका Year Back लग जाएगा। यदि आप सिक्स सब्जेक्ट में फेल हैं कंपेयर टू टेन सब्जेक्ट तो आपका Year Back लग जाएगा हंड्रेड परसेंट। तो ओनली आपका मेन सोर्स क्या है कि आपको फिफ्टी परसेंट पास आउट होना था, ओनली कितना फिफ्टी परसेंट। यदि आप फिफ्टी परसेंट पास आउट हैं टेन सब्जेक्ट में से, मीन्स टेन में यदि आप फाइव सब्जेक्ट पास आउट हैं तो आपका Year Back नहीं लगेगा। यदि आप ऐसा भी समझो, मान लो फर्स्ट सेमेस्टर में आप दो सब्जेक्ट पास हो गए, सेकेंड सेमेस्टर में आप तीन सब्जेक्ट पास हो गए, इस कंडीशन में आपका Year Back नहीं लगेगा, ठीक, क्योंकि आप पांच सब्जेक्ट पास हो गए हैं। ये भी नहीं है कि आप फर्स्ट सेमेस्टर में पांच सब्जेक्ट पास हो गए और सेकेंड में एक में भी नहीं हुए, इसमें भी आपका Year Back नहीं लगेगा। ओके, मेनली क्या है, aktu का जो नियम है वो कहता है फिफ्टी परसेंट आप पास आउट होने चाहिए और उससे कोई मतलब नहीं है आप कैसे पास आउट हो रहे हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक से सब्सक्राइब कर देना।